अभी एकदम किसी का तो माइक चल रहा है और अच्छा कासा गाना भी बज़ रहा था हावारा पागल कुछ तो को ने वो निवान भाई माइक बंद गर तो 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 रोटेशनल मोशन सब लोग यहां पर वहां पर देखो वापस देखो अच्छे से देखो ठीक है अब कुछ ल सब्सक्राइब को यहां पर अपने सर्कुलर मोशन में क्या होता है कि कोई भी एक पॉइंट सब्सक्राइब में घूंगता है तो यह सेंटर क्या गया है सब्सक्राइब को यहां पर पकड़ा रही है ऐसे ऐसे घूम रहा है तो इस चीज को हम लोग क्या बोलते इसको हम लो तो सब्सक्राइब किसी ने बोला तो एकदम सिंबल ता फरक होता गाई तो ऐसे इमेजिन करो यह पेंज जो है यह फिर मैं आगे एक जड़ा जाता हूं रूको एक मिन आगे एक एक जामपल भी है जैसे यहां पर देखो यह एक मग घूम रहा है कि मग घूम रहा है ठीक है अ इसका हर एक पार्टिकल तो सरकल में घुम रहा है ऐसे तो इसका हर एक पार्टिकल जो चोड़ा जो पार्टिकल है वह सरक्यूलर मोशन कर रहा है उनको सबको मैंने मिला दिया एक कर दिया तो वह क्या कर रहा है रोटेशन कर रहा है तो जहां में रखना कभी भी जहां में तो रोटेशन हम लोग बोलते हैं रिजीड बॉडी का होता है जहां पर बहुत सारे पार्टिकल्स होते हैं और वो क्या करते हैं उनको कम्माइन करेंगे तो बोलते हम लोग रोटेशन करते हैं इतना समझ मैं और यह सब कुछ हुआ है तो मैं थोड़ा सा फास्ट्रेक में पढते हैं अब यहां पर पिद्गे को है पार रोटेशन मोशन पाहिला वाला मिल्ट उनलग है ठिक है अब मोमेंट ऑफ इनलटा कहा है जैसे आपको वुचक्छ सी बाती जैसे हम लोगी निवोटन लगूटांबा मोशन में पढ़ाना उस इस इकूब कब लो इस उनव्त ने लिख टे थे एफ को सेंटर ऑफ लिखते थे थे हém मतलब है लोते यहां पर यहां सिम्बल डाला है सींबल लोग लोग बोलेंगे ठीक है और इसको हम लोग यह भी बोलते हैं moment of force क्या बोलते हैं मास को देखा होगा अपने इनर्शिया बोलते हैं इनर्शिया इतना जादा मास उतना जादा इनर्शिया है तो यह हो गया analyse of theoken First Network होगा तो इसको ओलों क्या मोमेंट आफ इनर्शिया और हम एगे यह以क्यशन के के बारे में अच्छे से पढ़ेंगे और कि इसे लगाते हैं जैसे एक्षिण के से लगाते हैं वह पढ़ेंगे लेकिन आज हम लोग क्या पढ़ने वाले सिर्फ यह आई के बारे में क्या का लेकिन कि लेकिन मोमेंट उफ इनर्शिया का तो करना पड़ दो किम आप यहां पर आप सोब्कम्स के ऊपर इसके मतलब आप दूर रखा कि इससे वह होता है बतलब मास कासुंट का कैसा है एसके उपार इस्सेब होता जाएगा ठीक है अब यहां पर जैसे एक एक जापल दिया है यहां पर एक मास अपना रोटेट कर रहा है और इस चीज़ को इसको बोलेंगे इसको एक नया नाम देंगे इसको एक्सिस ऑफ रोटेशन तो यह जो बेसिकली यह जो मास है इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है आई की वैली ओपन लिखेंगे एम इंटू क्या करेंगे आर स्क्वेर मतलब यह जो मास होता है न मास इस मास का यहां से परपेंडिकुलर डिश्टन्स लोग इस आर ना इसके यह जोरुत ने क्योंकि आपको दिखी रहा है तो उस मास का अगे के इसमें अच्पर फेंडिकुलर डिश्टन्स लेने का तुक्षण अब बोलेंगे मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होगा तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना हो जाएगा m1 r1 square plus m2 r2 square plus m3 r3 square यह हो जाएगा मेरा मोमेंट ओफिन अब मुझे अइसे बहुत सारे अन मसे तो इसका मोमेंट ओफिनिश्य क्या हो जाएगा सिगमा ओफ सब्सक्राइब कर सकते हो क्या नहीं कर सकते हो क्या नहीं कर सकते है को कि एयसा कोई वो नहीं है मतलब कि और जिनको देखना न वाई वी डिडियो में देख्व वीडियो में पुरा दिख रहा हूं है आज तो का पहल नहीं रिकता था इतना ही दिखता था जब्न शौन देख्वरा हो प्सक्राइब तो चलो कि आगे बढ़ो आगे बढ़ो गाई अगे बढ़ते हैं अगे बढ़ते हैं फटावड फटावड लिखते जाओ टाइम नहीं अपने बास जिंदगी में एकी चीज की कमी होती है जो की होता है टाइम ठीक है चलो कि अब हम लोग देखे आफ यहां पर देखो यह था हम लोग का मोमेंट आफ इनश्य और मासि अब मैं आप एक सिंपल सा यहां पर और स्लाइड डालु देता हूं जहां पर अलगलग मासिस रखे हुए थे तो ऐसा पकड़ लग से की एक विजिए त्रैंगल है एक्स ट्रेंगल है ट्रैंगल का सेंटर हुए और स्राइन में रखना इस ट्राइंगल के सैंटर से एक्सिश सफ चुछ भी सब न कहा पे जा अब गई इस पर पंडीकुलर टू प्ले कि रहा के रहार किसे पर पांडीकुलर तुबले को संकों न Hai सब कुछ पता है ठीक है अब मुझे दिखाने कि यह पूरा को रखी रोटेट कर रहा है और इसके दो तीन इस पे एक मास रखा है 1 kg का दूसरा मास रखा है 2 kg का और यह जो सब का डिस्टन्स है इस इधर से जो डिस्टन्स है वो दिया है तो यह डिस्टन्स भी टू मीटर दिया है और गूम रहा है इस और गूमने वाले सेंस इस इसका मज़ गूम रहा है कि इसका मोमेंट ओफ इनुश्या कितना होगा चलो बताओ चैट पे कितना होगा आंसर पटाफट बताओ अगें ट्विट्टी सेकंड्स थर्टी सेकंड्स ज्यादा बड़ा क्यलकुलेशन नहीं है मोमेंट ओफ इनुश्या कितना होगा अगे एंवन एंटू एंट्री चलो गाइश आपर देखलो जिनका हुआ जिनका नहीं हुआ डिवीजन है देखते रहो ठीक है मोमेंट ओफ इनुश्या होगा एंवन और वन स्क्वेर प्लस एंटू आर टू स्क्वेर प्लस एंटू कितना टू स्क्वेर अंसर कितना हुआ यहां पर टू स्क्वेर कॉमन निकाल दो मोमेंट ओफ इनुश्या होता है किसी ने बोला सर इसका यूनिट क्या होगा तो आप केजी मीटर स्क्वेर ना काई मोमेंट आफ इनुट क्या होता है केजी इंटु मेंटर स्क्वेर इसमें तुब नुट करें इसे दिदेशन चैजसर को फुच्छ नाम बताओ परेले अरनदभ तुच्छ चुर्ण तरगों स्क्राइज शर्मॉमेंट अप इनर्सिया को बोला नज़िवेशन कै इसमें आइप मोमेंट आप इनुट को बोलान तरग आए मार्सकर मोमेंटेंट ऑफ कि प्रक्राइब जाहने और सब्सक्राइब है इसमाने मतलब क्या में यह बलू कि यह कहां से आया ऐसा यह चीज़ मर्सक्राइब कि ये बगवान ने दिया उपर अभी समझ लो कि बगवान ने दिया है तुमको जादा सोचना नहीं है कि रिसर्च नहीं करना तुमको एंजिनेर हो यूज करना फटाफ़ केल्कुरेशन करना आगे बढ़ना है अब नहीं बोला तब फिजिक्स में डिडिवेशन होएगा ही अधिडिवेशन बिलकुल है मैं डिडिवेशन बदाऊंगा ने इंटिग्रेशन वाले डिवेशन ये तो मैंने बोला जिसे एक इसे एक जो रिसर्च किया हुआ पहले अल्डेजी लोगों ने बर्नौली प्रिं कि इस डिफाइन मोमेंट ऑफ इंटियोस मास मोमेंट ऑफ इनटिनुश मास क्या होता है वाट इस कंटिनुश मास मतलब क्या इस इसको में निखूंगा यह जो मिने पहले चो किया न सदियोटेड़ का मतलब क्या होता है सब अलग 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 जगे पर रखे हुए है अब इसको हम लों बोलेंगे जब सारे मास में पोजbaby में सारे स सब.." है इसको हम लोग नहीं हो रहा है जो भी नहीं हो रहा है यहाँ चोटा सब्सक्राइब करते रहना है इसे मुझे बहुत सारे मांस को एड करते रहना है कि इंटीग्रेशन करना है तो यह हो गया मेरा मोमेंट ऑफ इनर्शिया अब मोमेंट ऑफ इसको आपन यूज करेंगे और चीजों को सौल करेंगे कंतिनूस अब इसमें आपको तीन तम बताये थे सेंटर ऑफ मास में रेकिन सेंटर ऑफ मास इदर बैक्री वालों का नहीं हुआ है तो मैं यहां के तीन कम को डिफाइन करता हूँ एक तम होता है लैंबडा इसको मोग कुंसा बोलते हो गई इसको मोग बोलते है ठीक है और लैंबडा की वैली होती है मास पर यूनिट सबस्क्राइब लैंबडा इसको में इसको में लोग क्या बोलते गई तो सिग्मा को में लोग बोलेंगे मास पर यूनिट एरिया ठीक है इसको यह हो जाएगा इसको मोग बोलते हैं वाल्यूम मास देंसीटी और इसको हम लोग क्या बोलेंगे फिर गाइस रो की वैली होती है मास अपॉन वाल्यूम कोई दिक्कत है इसमें अब लेक्टर को चीज़े सुननी है जैसे जैसे लेक्टर खतम हो जाए जो डेरिवेशन का पार्ट है वह आपको दो दिन में देख लेना है ठीक है और खुद से करने कुछ डेरिवेशन चलो तो यह हो गया मेरा क्या लैंबडा लीनिर मास देंसीटी सिग्मा सर्फेस मास अब यहां पर इसको यूज करके आगे बढ़ते गई तो किसको लोग मैं बला कि मैंने कुंसे तीन टम्स पड़े तो लेंड़ा पड़ा हुआ इक होता है सिग्मा पड़ा विचीज मास पर इनिट एरिया और रो पड़ा विचीज मास पर इनिट वाल्यूम ठीक है अब कभ को छोटा मात्स डीए बास अपने को लेख नहीं नहीं है तो लेक्ड की वेल्यू क्या हो जएगा लैमडरा ने की लीफ हो जाएगी स्वडे में सेम से इंटेर की किवालियो हाओ पे क्या हो झालेगी Miguel स्मॉल एडिये और यहां पर यह वाला चीज क्या हो जाएगा बताओ मुझे यहां पर बीएम के मास क्या हो जाएगा रो इंटु क्या स्मॉल वाल्यूम डीवी तो कभी-कभी यह चीज में ने बोला है यह भी काम में आता है यह जो आके बढ़ते हैं कि देखो इसको अगरे चाहिए दिखो इसकी देखो बेच सेकंद दे रहा हूं मैं आपको बीस सेकंद दे रहा हूं फटाफट लिखो है बोलो है अब जो लिख रहे है वह बहुत डिले के बाद आरा रहा है शेयरे स्क्रीन पे नोग है तो大家好 में देख रहा हम हो रहा मैं मैं देख रहा है कि कबस्का हरा हो एक हो रहा हम तो इसंटने क परिशन के लिए लगाने वालों और बाखी घर में लिए अपना जो नॉमल चल रहा है वहीं चल रहा है तिक है चलो आगे बड़े आगे बड़े कोई कुछ बोल रहा था तो गलती से माइक चालू था या कुछ बोल रहा था कुछ पूछ रहा था सब्सक्राइब कि आपने कुछ बोला देखने और तू डेज में वो क्या था मैं तो डिसकनेक्ट हो गई थी और आप बोल रहे थे कुछ टू डेज में आपको देखना है कि इसका इंटीगरेशन वाला पार्ट है उसको देखने आपको जो इंटीचर पार्ट में आपको बना नमद देखो अभी ताइम वेस्ट हो जाएगा वो उसको आपको देखना एंस लेक्शर के बाद आज अब यहां पर आगे बढ़ते चला आगे बढ़े यह सर अब जैसे यहां पर इंटेशन का पार्ट क्या होता है न मैं आपको फटा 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 बता हूंगा जो बैच 3 वालों को नहीं समझा तो भी चलेगा कोई दिक्कत नहीं है लेकिन बैच 1 & 2 वालों को थोड़ा से हो जाएगा और बाकी का इंटेशन में करूंगा नि मैं डायरेक्टी फॉर्मॉला बताऊंगा लेकिन मैं मैं बता रहा हूं जैसे यहां पर देखो मुझे इसका मोमेंट आफ इनर्शिया निकालना है अब मुझे पहले तो बताओ यह जो यह जो रॉड है इस रॉड के कहा इसका पूरा का पूरा जो लेंट है और इसका मास म दिया है ठीक है तो गाइस यह जीज दी भी है अब बोला है कि इसका मोमेंट आफ इनर्शिया कैसे होगा and how to use that integration ठीक है कोई भी इसको लिखेगा नहीं यह में इस एक रिवीजन के लिए वापस बता रहा हूँ बाद में इवन बैच वाले लोग भी क्या करेंगे पूरे के पूरे इस इस इंटेशन वाले पार्ट को अफटर दे लेक्चर वापस एक बार देखोगे अपने प्रिवेस वीडियो से इतना कर देना ठीक है हम लोग क्या करते पहले मुझे बाद मोमेंट ऑफ इनर्शेय का मेरा डेफिनेशन क्या सा कंटीनूस मास सिस्टम का आइज इक्वल टू इंटीग्रेशन ओफ दी एम इंटु आर स्कुरेर यह मेरा तो पहले तो डेफिनेशन था यही तो था इंट कही पर यह घ्य के आख स्पोर्ज कई मैं ठीक है ऑ इन्टीग्रेशन तो हो गया अब यह वह देखो के इंटीग्रेशन की लिमिट्स जाड़ेंगे क्या अब यहां पर सब नि होगी घए यह एल बाइट वह है और यह जो है यह पीछह नसफ आर। समझ मैं रहें रहें से लेकिन और जो बिसफलेंगे हम लोग इंटिकर्शलों की लिमित तो यह क्या होंगे माइनस एल यह क्योंगत कोशिए फिलसल्ग यह इतना में लिखा है ना यह इसके बाद जो भी आपको करना है वह अपका विक होगा तो थो फिशिक्त सब्कां आशी होगा तो फििजिक्स आपका अच्छा नहीं करें लिनियर मास ऍंसिटी सिगमा करूंगा इसको मैं किया लिए करूंगा लिनियर ब्राइब्दिट करूंगा कभी भी x square होगा तो बाजू में dx होना चाहिए तो एक करके साथ dm होगा तो नहीं होगा नहीं integration या फिर मैंने बोला integration of x square into dy होगा तो integration नहीं होगा xy नहीं x dx y dy ttt ऐसे ही कुछ होना चाहिए तो वो possible integration को possible करने के लिए मुझे किसको convert करना पड़ेगा dm को in terms of dx करना पड़ेगा dm को in terms of dx करना पड़ेगा वो करने वाला को ने गाई वो करने वाली एक चीज अपने देखी थी mathematically which is dm is equal to lambda dx समझ में आ रहे हैं because lambda is linear mass density और lambda क्या होता है lambda is what mass per unit length total mass m है total length l है तो आपन क्या लिखेंगे M by L लिखेंगे into dx क्लिखेंगे क्या हो गया मैरा dm when convert हो गया नव हो गया विद्स इसको वीडियो को देखना है भी वीडियो भी देखने वापस वापस बोल्रों अब यहाँ पर M & L दोनों constant हैं दोनों को बाहर लेक्ट एक्स का integration करो तो यहाँ पर अपन आएगा M by L यहाँ पर आएगा X ट्वेल आता है तो यहाँ पर अब यहाँ पर जहां में रखना जैसे यह था moment of inertia about of an axis passing through center of mass यहाँ पर एक सिंबल अपन उस करेंगे अब यहाँ पर यहाँ पर वही रॉड है अपना सेम रॉड है कहां से जा रहा है से जा रहा है तो यह अपना वही रॉड था जिसका मास M था लेंट L था लेकिन अभी access of rotation कहां से पास हो रही है एंड से पास होगे नॉट से नॉट सेंटर ऑफ मास तो वापस वही अपना इसका डेडिवेशन करना पड़ेगा तो मैं डियम लूंगा इसका लेंट सब्सक्राइब तो अपन लिखेंगे डियम इस इक्वल टू लैमडा डी एक्स अब वाट इस लैमडा विचीज मास पर इनिट लेंट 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 तो यह हो गया मेरा डियम तो डियम के जगे हम लोग यहां पर जालेंगे इसको आप सॉल करोगे तो आपका मोमेंट ऑफ इनर्शिया का वैल्यू कितना आता है गई यह होता है मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ वोट सेम रॉड बटन एक्स पासिंग थू नौट सेंटर ऑफ मास थू एंग मुझ में आ रहे हैं तो यह मेरा दो कंटिनूस मास मेंने कैसे देखा वेने आपको बता है कि इंतिगरेशन को कैसे यूज किया जाता है थोड़ा सा अभी क्लैडिफाय हो गया क्या बाइच वन तू का इंटेशन क्लैडिफाय हो रहे है यह सर ठीक है अब यहां पर हो गया रींग देखो एक री फींदार हो रहा है जब कोई बोलता है तब आपका स्क्रीन दो अरॉ हो जाता है अख भूब लो मत भैं मिनक अपने खुद को यह करते रहने का जेके मन मैं मन के अंदर ऑले का मैं आपके मन की आवाग सुन लोंगा attention 원 तो अब यहां पर तेखो यहां पर यह ओ गया मेरा एक्सिस और यह हो गया रिण ओर रिइंग मस्ट अपन घुमा रहे हैं कि एक इसको में कुछ इस तरह के देखो गाइस इसको में इस तरिक से कि रिखाता है रिंग रिंग यह तुम लोगाइस तुम लोग खोजा ना इती जिस नॉट डिस्क अब इसको में यह साइड वीव देख रहा हूं मैं सपर्फ तॉप यू देखा तो रिंग कैसे देखेंगी यह हो गई मेरी रिंग यह हो तो इसकेश में इसकेश में पता आपको मोमेंट आफ इनर्श्य को कैल्पिलेट करने के लिए वापस इसके बाहर चला जाता है और इसका जो मोमेंट आप इनर्श्य आता है यह सिंप्ली ऐसे आता है इंटिग्रेशन ऑफ दीम यहां पोई इंटेशन करने की जरोती नहीं पड़ी तो इसको मुझक बोलते मोमेंट ऑफ इनर्शा कितना आया रिंग का कितना आया MR स्क्वेयर यह भी फॉर्मूला बन गया था जो आपको याद रखना था स्वेंट् कंपर सानी माथ 2023 पॉर्मृप आ हुप नंए रिंग बोलते म्नौमृप कितना सु स्थेंटो एंट प्रफेंग्री श्प्रेशन की यह हैं प्रेंटिक्टिक्र पास एंट इस पिक्रॉप यह जीए लिचS कुबरीन को एंटर कितना था इस्त एंट़्टनुट्रं कि मैंने दिखा बहुत इंपॉरन्ट है इसके बाद आता है डिस्क का मोमेंट आफ इनर्शिया वी दिया हुआ है देख ले ना बाद में रिंग का मोमेंट आफ इनर्शिया के लिए अपन क्या करते हैं यहां से चोटी सब्सक्राइब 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 कि इसके बाद यह क्या हो गया बहुत गंदी तरीके से इन्हों ने स्फियर बना है एक प्रॉपर स्फियर है लेकिन यह सब्सक्राइब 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 करना होता है और इसका कितना आता है इसके बाद आगे का अभी लिखो मैं अभी एक ही पेज में सब कुछ लेने वाला हूँ अभी अब सुनना है यह होता है सॉलिट स्वियर का मोमेंट आफ इनर्शिया होता है वह कितना आता है वह आता है टू बाय 5 5mr square तो अभी याद रखना है देखो अभी याद रखना है सारी के सारे एकी पेज में यह आपको लिखना है यह आपको रिखना है इसका हो जाएगा ml square by 12 इसका moment of inertia हो जाएगा ml square by 3 इसका moment of inertia हो जाएगा ठीक है इसका मास M है और radius R है इसका भी मास M है और radius R है इसका जो center of मास जो जा रहा है वो था MR square by 2 इसका moment of inertia कितना है आई center of मास का यह sphere लेकिन यह hollow sphere ठीक है और यह था solid solid sphere में फरक समझ में आता है न तुमको इतना तो बड़ा है तुमने यह होता है डिस्क यह होती है रिंग कोई दिक्कत लो से ठीक है और यह चीज हो जाएगी टू बाइं यहाँ पर हो जाएगी टू बाइं ट्री MR square और यहाँ पर moment of inertia क्या हो जाएगा टू बाइं पाइज एमार स्कूर इसको पूरा का पूरा लिख दो गैस यह एक पेज को लिख दो यह होते अलग-अलग-अलग-अलग-अलग मोमेंट आफ इनिश आफ दढ़ डिफरेंट इफरेंट सिस्टम ठीक है अब इस रिंग के बाजू में आपको पता है रिंग तो मैंने और एक चीज बताई दी बताओ क्या बताई कि मैंने जिंग के इस घूम रहा है ऐसे तो यह बनेगा उसका भी सेम होता है वैसे यहां पर क्या बनेगा यहां पर एक डिस्क दूसरी डिस्के उपर डालते गई तो कौन सा सिलेंडर बनेगा गई तो यह चेक अभी क्या बिखते लिखते आप लोग याद करो एक मिनिट दे रहा हो मैं आपको लिखने के लिए ठीक है फटाफट देखो इसको कि कर देट सिलेंगा है और वोग ठाफटे लिएक है तो चरुँट passed कि उता है वादा पर दो यहां वहां पर भालते तो कि दूटते वाद़ में परिखते के अगवाद हैं देच देबसर झाल झाल ठीक है सर बोलो सर मोमेंट अफ इनर्शिया वोड डिपेंड अँड डिरेक्शन अफ अगुलर वेलोसिटी नो बीकॉज आए वेक्टर नहीं होता है रही कि अधर मार्स यहां पर ही नहीं ना मार्स यहां रेडियस है डिस्ट्रिब्यूशन है अधर मोमेंट अफ इनर्शिया जो है वो अधर ना श्केलर ना वेक्टर वह अलग है वो अभी के लिए कुछ नहीं कि मुट करो मुट करो चलो आगे बढ़ते हैं कि अधर खतब हो चुका है गाइस कि मज़ा कर रहा था फटाफट लोग तो दो-चार लोग निकल भी गए होंगे कि दालते रहते हैं यहां पर रुको एक मिनिट अब पंगा देखो क्या है सब लोग से सब लोग सुनो धेंस अब मैंने जो बता है आपको मोमेंट औफ अफ इनर्शियाँ बता है ने सार इसका बताद या मतलब मैंने एक राग का बता दिया लेकिन यह सारे जो मोमेंट ऑफ इनरी अफ कंटीवस मास सिस्टम निकाल ले इसके लिए कोने कोन बहुत बहुत लगए लेकिन यह सारे चुनद अब कि अपने कोर्ण बड़ा वाला integration भी करना बड़ा आपको अपने को मोमेंट ऑफ इनेश्या धुनना नहीं है एक बार कर दिया न काफी है आपने को समझ में आना चाहिए करना क्योंकि एडवांस में कभी-कभी काम में आएगा इंटिग्रेशन ठीक है लेकिन जही मैंने नीट वालों के लिए तो भाई अपने को कुछ मेंटर्स पता होनी चाहिए तो इसलिए न दो मेंटर्स डाले हैं दो मेंटर्स मतलब दो चीजे डाली हुए दो थीरम आये हुए है आपको नाम भी पता है एक को बोलते पैरल एक्सि एक मिनिट पहले में काम करता हूं पहले में यहां पर पैरल एक्सिश थीरम लिग देता हूं अब पहले सिरम यह होता है मोमें औफ इनर्शिया अबाउट एक्सिश्टिछ इस इंटर ऑफ मास्स थिक्ता है तोटल मास्स पूरे बॉड़ी का था इंटुड इस्क्या है वह बताऊंगा मैं आपको पता है मैं इसका एक्जाम्पल ना पहले तो अपने पढ़ा था उसी देता हूं में सब्सक्राइब होगा जैसे एक रॉड है मेरा यह रॉड है ठीक है इस रॉड का मास M है इसका लेंज है आपको पता है अपने दोनों डिराइब किया था मुझे बता कितना था मेरा स्क्राइब को इस जो इस स्य करके आपको आइवाउट एक्सिस का पता था आएटव अब निकालते इस इस टीरम से इसको तो कैसे यूज़ करना है I about A is equal to kya moment of inertia about center of mass plus M into D square now what is D D जो होता है na D is nothing but this length मतलब जो को दोनों axis I about this axis and I about center of mass दोनों axis के parallel parallel तो इन दोनों axis के अंदर का distance जो होता है उसको लोग लिखते D अब मुझे इसमें D जो है यह डी जो है कितनी होगी जाई मतलब स अब मुझे नहीं मैं तुमको यह near आज तोटल है M और D स्क्वेर कितना है L by 2 का स्क्वेर समझ में आ रहा है मैं क्या लिख रहा हूँ समझ में आ रहा है क्या तो यहां पर I about these axis क्या हो जाएगा M L square by 12 प्लस यहां पर हो जाएगा M L square by 4 अब थोड़ा से LCM करो और 312 3 3 3 प्लस 1 4 तो यहां पर आंसर आएगा M L square by 3 जो कि मैंने अल्डेडी डेरिवेशन से किया था अब मैंने पहले अच्वेरम से दूटा कि समझ में आए जीज हाया ना कि बैच 3 वाले अभी रिप्लेया करेंगे कि एक बार रिपीट करों कोन बर रहा है इसर तू मतलब तुने न वीडियो नहीं देखा भाई तुमको पिछले अपते से बोल रहा हूं कि मेरे को वही सुनना था कि कौन रिपीट नहीं देखा है ठीक है वीडियो नहीं देखा है एक्जांपल 2 से रिपीट कर रहा हूं जिन लोगों ने धोका दिया है खुद को यह आपको जो वीडियो नहीं देखते हैं मैं आपको ब कि रॉड का जो मास है वह है एम और लेंध है एल ठीक है वापस अब मैं समझने के लिए वापस बोल रहा हूँ गाई कि मुझे बता हो सबसे इजी कैल्पोलेशन कोन सा था मोमेंट ऑफ इने शेकर थू सेंटर आप मास वाल अपने को पता था मुझे इसका इस एक्सिस पासिंद्ध रूप मेरे को पता था अब मुझे करने बता है मैं इसी रॉड को इसे गुमा रहा हूं इस रॉड को में घुम तो मैं एशंजड़ा खुमा रहा हूं पूरा का पूरा की अब मुझे बोला है एसली मैं इसे क्ता है इस अब यहां पर देख सकते हो वीडियो में देख सकते हो कि कुछ ऐसा इधर से घूम रहा है ऐसे रॉड गूम रहे हैं कि मतलब यह तो इसी डॉड किये लेकिन अब समझ रहे हैं अब अब बोला कि इसके अबाउट मोमेंट आफ इनर्शिया चाहिए मुझे निकालना है ठीक है सब्सक्राइब इसको लोग बोलते हैं पर ऐसी तीरम क्या T तो पहले तो में क्या करूंगा भाई मेरा यह जो था यह तो मोमेंट आफ इंटर आफ मास यह वाली एक्सिस थी इन दोनों के अंदर का जो डिस्टन से उसकोई तो दी बोलते है तो इसमें से संनब्use मेरेक divorce एंटर किपना तो यह था मोमेंट आफ इनक्सिस है तो यह था मेरा मोमेंट आफ इनक्सिश थी आफ और इस टो स्क्राइब थेंख़ंग ल Community e 721 समझ मह 핑 कि मैं आ रही हैं वहांड में वह पहले बताओ यह समझा है तो इसको इसको यह दोनों को भी लिखो भुद्ध और और एक्सामपल वालो लिखो फटाफट लिखो फटाफट क्योंकि मुझे पढ़ाना है वह भी इंपोर्टन्ट है लेकिन उसके यह खतम होने के बाद च्छोटा सा ब्रेक दूंगा पाच मिनिट का उसके बाद मैं अग्विलर विलॉसिरी पढ़ाऊंगा आपको कि दी मिन्ट जाले लिखो फटाफट लिखो गाइज एक मिनिट है अब कर अभी कर अभी कोई दिक्रत ने मिस्क्या तो चलेगा आगे बड़े आगे बड़े गई एक मिन्ट साथ एक मिनट साथ कर लुए कि अगे कि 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 अ अब मुझे बताओ यह एक्सिस मुझे कौनसे वाला पता है मुझे बताओ एक्सिस कौनसा वाला मैंने जो फॉर्मूला बता था रिंग का वह एक्सिस कहा से जा रही है एक्सिस परपेंडिकुल टुट प्लें ऑफ दरी न अब मुझे बताओ अब मुझे एक्सिस का निकालना है जो कि यह है इस पॉइंट यहां से जारी लेकिन वह भी बाहरी आ रही है मतलब मुझे बताओ एक्सिल में कैसे घुम रहे है अभी यह ओमेगा इदर नहीं लिखता मैं अब यह जो एक्सिल में जो है यह पूरी की पूरी यह ऐसे घुम रही है समझ मैंने रिंग तो इसका मास्ट मैंने यहां पर इसका मास्ट मैंने यहां पर इसका मास्ट अब मेरे को इधर का मॉवंट ओफ इनरशेय निखाना है को होता हूं इन्टिघ्रेशन से जो करेगा इन्टिघ्रेशन से जो करेगा उसके लिए बहुत ही डिटीघ्ञेशन जो गया क्योंकि दिए मिंटू समझ में इंकlar और से करने जाएंगे तो काफी अच्छा कासा डिपीकल्ट होता है यह नहीं करना है तो क्या लगाना है लगाना मतलब क्या कौन सा अब यहां पर पहले तो मुझे इस एक्सिस के अब निकालना था तो सेंटर आफ मास वाले एक्सिस तो पता ही है यह मोमेंट ऑफ इनश्य अबॉट पार्षिंदर सेंटर अफ मास का यह था मेरा डिस्टंस दी कि दोरों पैरल में कितना अब कितनी थी आप पर डी की वेल्यू कितनी थी एक्सिस कितना या तो एम आर स्क्वेर कोई दिक्कत है तो यह समझ में आ रहे हैं कि आप पहले लगाया मैंने लिए लिखो इसको फटावर्ड लिखो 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 आपके जाते रहेंगे अपन और नीट वालों के लिए जो मुमेंट औफ इनेशिया भाई भगवान होता है मतलब नीट वालों के लिए मतलब रोटेशन मोशन जैसी खतम हो जाए अ तो मैं आपको बदाउंगा नीट वालों वालों के लिए किसना मोशन है बहुत कम तो चौथा पाच्वा चाट्वा लेक्षेर जो होगा ना मेरा मतलब हर एक दो तीन लेक्षेर होने के बाद जो आगे के लेक्षेज होंगे एक लिए के लिए वालों के लिए बाकी सब नहीं है सब्सक्राइब निट में नहीं आता है अरे बहुत बहुत चिंदी आता है बताओंगा मैंने नीट में कैसे क्वेश्चन आते हैं है ओके सर लिकिन में जो पढ़ाओंगा आपको सब कुछ नीट हो या कुछ भी हो सब कुछ सुनना है तुम्हारे टाइम का अलग से एक्जाम हुआ थो फिर एम में बहुत अच्छा क्वेश्चन आता है ठीक है चलो आगे बढ़ेंगे आगे बढ़ेंगे चलो अब मुझे बताओ एक्जामपल फॉर में एक्जामपल फॉर दे रहा हूं फटाफट तुम लोग मुझे बताओगे कैसे करोगे ठीक है तुम बताओगे मुझे यही था रिंग ठीक है यही था और यहां पर मेरा एक्सिस ऑफ रोटेशन पास हो रहा है कुछ डिस्ट होता हूं मेंटा फिनेश है कितना होगा इसको इसको एक्सिस होती है आया बाउट इसका मतलब क्या होता है मैंने एक्सिस पर्पेंडिकुलर तो प्ले एक प्रपेंडिक्विल तो प्लेंडिक्विलर जो प्लेंडिक्विलर इमेजिन कर दो रहा है बताँ आंसर चैट पर डालो फटाफाट चैट पर डालो आंसर फिन में बताऊंगा चलो यहां पर देखो यहां पर देखो क्या होगा यह बॉर्ट इस एक्सिस पहले मुझे पताओ तो आए अबोड क्या चाहिए अपने को आएबोड क्या होना पता होना चाहिए उन्टर ओफ मांस की टो है कि तो मैं स्क्वेर हम ब्हु razor का स्वेर हो जाएगा तो एनसर यहां पे डिनका स्क्राइब इसमर बयुद स्क्कांसर को लिखो आप़ी स्क्मूर को गयो कि नहीं कोता है अब मैं जटाओ डिस्ट एक डिस्क दे दिया डिस्क अबाउट अगें आई अबाउट इस एक्सिस कितना होगा बोला है डिस्क का मास M दिया हुआ है रेडियस आर दिया हुआ है फटा-फट निकालो चलो सेवी चीज है कि अब चीज़ें मोमेंट आफ इने शॉप डिक पासिंद दो इसेंटर आफ मास बतावना चाहिए जो आपको फॉर्मोल रटने के लिए बोला था मैंने तो फटा-फट चलो क्यों के लागा है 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 ऐसे ना एक साथ रिसीवर देखो गाइस यह अपना वो कॉलर माइक है ट्रांस्मेटर रिसीवर देखो यह आप यह बहुत जुगार लगाना बढ़त गई चलो यहां पर बताओ मुझे क्या करेंगे कैसे करेंगे इसमें क्या करना पड़ेगा इसमें क्या करना पड़ेगा आई अबाउट देखो यहां पर यह था मेरा आई अबाउट सेंटर आफ मास क्या करोगे पहले आई अबाउट सेंटर आफ मास हुआ फिर उसके बाद यह शांवेया जो मद्यक्ति तो आयओ इसेटी लिए इस की इंटे स्कूर्स टो यहां पर इसका अंसर कितना एया एम आर्स फ्क्वर बाई टू अब दहां में रखना्स एम आर स्कूररओ बाई टू फ्लस आम इंटुए आर किसा आ इस थी बाइ 2M RPM 상ग में आप कर तुम वन जो मत बॉलो तुम को तुम को समझ माना है इस कि कि बाकी जो को बोल रहूं मैं आ leggज अर आर्षय को चलो तो यह एक्जांपल फोर इसमें चलो आगे बठते हैं उपन लिखो लिखो करते हैं पूरा नपर फिजिक्स वापस रिवाइज करा हूंगा मैं उसमें यह लिखने-विखने का टाइम नहीं दोंगा वह वह फाट पाट पाट जाता है उसके अपर लेकिन जाते है इससी सिक्वेंच में ऐसे ही मैं पूरा की वापस पढ़ा देते हूं लेकिन बेहां तो हर एक चीज़ वापस होती है लेकिन उसके जो नोडस होते है वह आप बात में बना गये और उसी टाइम पर बनागे आए घ्रक फटम हो गया तो बनाने होते हैं ठीक है गाइस हो गया लिखके अब यहां पर देखो एक्जाम्पल शिक्स अब अपने काम करते हैं अपन लेते हैं हो अलो स्पियर कह लेते हैं कौन सा स्पियर अब मुझे बता होलो स्पियर में मैंने यह ऐसी डाली आये अब दिस यहां पर आये अब आपी तो अब मुझे बताओ यहां पर मोमेंट आफ इनलशिया कितना होगा मोमेंट अफिनलश्या कितना होगा फॉर्मूला लगा फटा फट चैट पांसर डालो एक मिनिट दे रहा हूँ अब जो तो प्रॉपर टो टो टेकर यहां पर देखो सब लोग चलो यहां पर देख लो क्या था यहां पर पहले क्या करना है यह था बेसिकली आई अबाउट सेंटर ओफ माथ यह बेसिकली था डिस्टन्स तो यहां पर जो यह जो डिस्टन्स था उसको लोग बोलते डी तो यहां पर डी की वैल्यू कितनी आई गाई का स्क्वेर तो यहां पर क्या होगा एम रस्क्वेर बाइन थ्री नाइन का एल्ट्यम हो जाएगा तो आंसर क्या जाएगा पाई एम रस्क्वेर बाइन समझ में आ रहे कि नहीं आ रहे तुमको एसे दिलम आई डिलम टैसे एपको समझ्धना जरूरी है सुआ हाँ पूलो सेवेन आई नाई श्वेहां डिलम गाइतर धीक किसमें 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 सब्सक्राइब किसमें सब्सक्राइब सब्सक्राइब कि यह यह जहां पर सेवन होगा कि कि मुझे भी आपके यह सब्सक्राइब कि अब यहां पर आगे बढ़ते आगे बढ़ेंगे लाइब अब बढ़ते अब आप मुझे बताओ एक सिंपल सी बात यह मेरा हो गया क्या मोमेंट ऑफ इनर्शी ऑफ अलग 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 चीजे में इसमें आपको बताया अब कभी कभी देखो एक में मुझे बात बताओ जो यहां पर न मैं एक पर एक में रुको में यहां पर जो बोल रहा हूं देख एकदम पहिला वाला जो अपना समता जिसमें मुझे बताओ अब मुझे बताओ जो पास हो रही थी जो एक्सिस पास हो रही थी रिंग में वह तो खहाँ पर पर पेंडिकले दो प्लें मतलब कमिंग आउट अव देपेज ऐसे ना और अपन ऐसा बोलते थी कि यह एसे घुम रहा है ओमेगा से यहां पर एक्सिस थी एसे थी इंटर ऑफ मासी पास हो रही थी तो हम लोग ने यहां पर इसका वैल्यू कितना लिखा था अर्वक्त लेकिन ऐसा भी तो सकता है कि भाई जिरींग होती है यह छो रींग होती है तो यह जो यह तो एक्सिस जो मैं हाँ पर ड्रॉ कर रहा हूं कई हुझे बतो यह एक्सिस मुझे वह दो जारी जारी है तो बढ़िया बदा प्लें आफ दो रिंग बराबर ना यहां पे axis is in the plane, यहां पे axis क्या दिख रहे है यहां पे, axis वाट? और परफेंडिकूले कुले ऑफेंडिकुले टो दो प्लेंff, जो मेरे को फॉर्मूला मेंने डिराइफ क्या था इंटीडिकूरेशन से, वो किसके के ले क्या था मेने, इसके लिए क्या था अंदर वाला मतलब उसकी के प्लेन में होता है ना देखो उसमें कोई इंटेग्रेशन करने का है नहीं करना है इंटेग्रेशन के लिए तो करना ही नहीं है करने के लिए अब करना ही नहीं कि इसके लिए एक मस्स वाला थियरम एक अच्छा वाला थी थियरम उसको बोलते परेंडिकूलर एक्सिस थियरम यह पहले लिख दो तो perpendicular spelling आप खुट डालो axis theorem now what is perpendicular axis theorem एकडम simple जो में यहाँ पे लिख रहा हूँ बाद बगवासी चीज है दिखने में i about z axis is equal to i about x axis plus i about y and यहाँ पे चीज और में लिखता हूँ this is valid only for laminar bodies now what are laminar bodies laminar bodies या एसा हम लोग सोंते plane bodies plane मतलब क्या कोई भी 3D बॉड नहीं 2D बॉड़ी 2D बॉड़ी laminar bodies का मतलब होता है 2D मुझे होता है hollow sphere के लिए valid है क्या no sir it is not valid it is not valid for hollow hollow and solid sphere के लिए valid नहीं है solid sphere के लिए valid नहीं है क्योंकि 3D bodies है तो यह दिस्क सिलेंडर के लिए भी वैलिट नहीं है तो इसका सबसे बेश एक्जांपल में एक्जांपल वन रींग का का है कि अब यह हो गई यह कर रहा हूं इस सांपलों पर अब मुझे बताव यह सपोज मैं एक्जस रहीके इसी प्लैन में और यह वह यह वाली यह वाली फिस इन ध अ प्लैन न इसे गूं रही है कीy easy आपगी यहां पर वीडियों को कर वीडियु को डॉबल करो गैज। यह पर देखो बीडियों को डॉबल है यहां चाहि करकेया एक को यहां कि खुम सकती है कि और बव्यूसी कीap एक्सिस हो गई it is in the plane हो गई देखो ऐसे तो रिंग ऐसे भी घूम सकती है और यह रिंग ऐसे भी घूम सकती है समझ में आ रहे हैं ऐसे भी घूमेगी तो यह यह जो होता है यह इसको बोलते इंद प्लेन और जो ऐसा घूम रहा है देखो ऐसा ऐसे परपैंडिकलर टो प्लेन समझ में आ रहे हैं तो यह चीज समझना जरूरी आपको फिकर अब यह वुझे बताओ यह एक्सिस अक्सिस हो गया यह मुझे बताओ अब मुझे बात बताओ ऐसे घूमाऊ यह पेम भी दिखर है आपको जो निए इस रिंग को ऐसे घूमाओ या ऐसे गूमाओ तो ना तो मुझे बताओ यहां पर नेक्स का पर पर प्रेंटिकुलर आप जेड़ एक्सिस में याद रखा है मैं एम्र स्क्राइब फिर में अपनीडियु लगा i about x plus i about y is equal to i about z मुझे एक चीज़ पता चल गई इधर से कि i x is equal to i y because of what because of what symmetry symmetry के बज़े से i x equal to i y है तो मैं i x and i y equal है तो मैं हाँ पर इसको equation number one को क्या लिखूंगा i x equal to i y तो i x plus i x में तो i x is equal to i z हो जाएगा तो मुझे बताओ i x की value क्या हो जाएगी i z divided by two now what is i z what is i z i z की value कितनी थी mr square तो मुझे basically मुझे मिल गया i x की value क्या मिल गई mr square by 2 समझ में आ अब है कि नहीं समझ में आ रहा है बताओ यह चीज में ने बोला है इसा कोई केस रहेगा जिसके अंदर वह तो सेंटर से नहीं पास हो रहा है लेकिन से थोड़ा दूर से पास हो रहा है करके बार्पैंडिकोल अक्सिस तो वैलिट होगा बर वैलिड होगा कोई अब बं ने कोई बाइप बंसके और यह क्वा कि सब्सक्राइब कि मुझे यह वाली होगी आयक्स यह वाली होगी आयवा है तो इसको किस तरीके से सब्सक्राइब गवी कुछ अभी के लिए नहीं ओके सर्व से ड़ेखना यह जो मैं यहां पर लिख रहा हुँ मैं यहां पर वापस एक्डम सर्कल करके लिखता ओए कब वैलिड होगा गाई से कॉनसे चंडीशन में सिमेट्री और रुख चीज़ेगल जा रहें तब समझ में आ रहे तो हम लोग rences तो पर प्रफर लगा रहे हुदर लगा रहेоло एक्जेक्टलि कहां पर लगा रहे हैं on engineered पर वाम जो हमें पर समझ में आ रहे हैं है चलो चलो आगे बढ़ते आगे बढ़ते गाइस आगे बढ़ते अभी अपना मोमेंट ओफ इनेशियर जस्ट खतम होने को आने वाला है क्योंकि मुझे लास्ट का एक गंटा चाहिए अग्यूर विलॉसिदी के लिए आगे बढ़ते हैं अब स्चाहिब लिखो और रुटी शेकष्ट धेरा हुए तुमको लिखने के लिए और सश्ट मोमेंटर पेनिशर वार्टव के बार अपको ब्रेक मिलेगा अभी लाइग नहीं मिलेगा कि ब्रेक के बाद लिए चलोगी तब तक हम भी जड़ा कॉफी पी आते अपने जो कैमेरा वाले बेटे हुए यहां पे वो बोलते कि उनको उन्होंने पूरा फिजिक्स पढ़ लिया आज सुभे का लेक्षर भी उन्होंने पढ़ लिया वो बोलते कि मेरे को सब कुछ समझ में आता है यह आपके बच्चों कै टेस्ट का लेवल के था अंगी क्ल के रियॉक्ति सालेबल के था इसां लग रहा है तरी बहुत अट्चा लग रहा है ते इन समाझे तो मेडिया वरूज के लान दो है इसी रगा ना मज़ा आया ना क्योंकि वैसे बनाया था मैंने पहला वाला टेस्ट बहुत डिफिकल बनाया था सेगने वाला तुमको लगा है चलो मैं सचा की चलो खुछ कर देता हूं तुमको जैसे इस बार नीट वालो लोग को भी प्रॉपर गवर्मेंट नी खुछ करके रखा था बहुत इजी वेपर डालके तो इसी टिपिकल नहीं वह भी नहीं देखा नहीं देखते हैं ठीक है चलो आगे बढ़ते आगे बढ़ते का लिक्के हो गए तुमकरा तो आज में बहुत यह नहीं करूंगा मतलब टाइम पास करने के मूड में नहीं हूं पास दस मिनिट कभी आपको सुनांगा ना में स्टोरी क्यों टेंशन लेता हूं यहां पर देखो क्योंकि रोटेशन मोशन मुझे बहुत अच्छा करवान है आप लोग का यहां पर देखो अभी मोमेंट अब सेकंड एक्जांपल अपन लेते डिस्क का डिस्क का मोमेंट अब सेकंड एक्जांपल लेते हैं अपन मोमेंट ऑफ इनर्शिया का मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होते डिस्क के लिए अपने डिस्क को यहां पर ऐसे मैंने ड्रॉ कर दिया यह अपनी डिस्क हो गई यह यहां पे यहां पे वापस किसी का तो माइक चल रहा है बंद करूं माइक अब यहां पर देखो यहां पर आई अब बाउट जैडक्स क्या होगा अब सिंपल यहां भी सेंटर से देख रहा है सब कुछ सेंटर से तो यह हो गई मेरी Are About XY मैंनेैके घुमा लब दिसको कुछ बोलेंगे सर मैं है क्या हो तो यहां पर भी आया लोगी किसीने बोला तो यहां पर कि पता है मार कि होती है तू होती है अब यहाँ पर कि दिखकती नहीं है यहां पर तो यहां पर लिखेंगे अपन 2i x is equal to i z और i x की value यहाँ पर क्या हो जाएगी i z divided by क्या हो जाएगी 2 i z की value कितनी है mr2 divided by 2 answer क्या होगा यहाप है mr2 divided by 2 answer हो जाएगा mr2 by 4 तो अपने को एच चीज पता चलगे जैको रूल पटाफट लिखो इसको में रूल बता तो जिसके में अगेंस तू अम्सर सःफ खर भाशक लिज समेटरी कर्ण इस लिए डियु गांट इस तेहरम राइट यह डिप अबजेट अबनोड बन्स दियुक्रिक लेट इस दियुक्ष में बनने लिए कुछ कराओं का तो एक आट दो क्षेन ऐसे दोंगा मैं आपको अधिर नॉन स्मेटिकल अबजेक्ट यह ने रॉड फकड़ो एक पार रॉड एक्टेंगूल स्लैप जो परस्ट की लाथा इंडी ऑन तो यह वन डैमेशन नहीं रॉड वन डैमेशन है रॉड वन डैमेशन बोडी के लिए लगाने है प्रफ चलो आगे करेंगे आगे बढ़ते हैं तो अब मुझे पहले से एक सिंपल सी बाद एक दम मस्वाली और सिंपल सी बाद ठीक है मुझे बता यह मैंने दिया रिंग यह मैंने क्या दिया रिंग और रिंग को तो इज हो बता य कोई बोलत डिस्क बता मुझे यह इक डिस्क जिस्क अब डिस्क का मुंगोव इसको मुझे उपाइट पॉर जो यहां पर चुंपल तो यहां पर ममें डूरत अपास होगा है कहां से पास हो रही है इन फाइगा इन गया स्कॉर टो इसको त्वक्टरलमाश इने अर्सक्वेष्वेश्वाऍ टौ marginal स्विस्क्वेश्ट इектив इंद प्रप्रणिक्या नद प्रिश्वां ऑब इसके अप्र प्रजू पिरिरेड ज़ूरerson इस बहुत इम्पोर्टन चीज मैंने हाँ पर बता दिए आपको अब देखो अपन क्या करेंगे यह ता पर पर पेंडिकुलर एक्सिस थे रहाँ वह था पेल लक्सिस थे रहां तरहें रखना जो क्वेश्चन आएंगे वह पर पेंडिकुलर पैलिक के दोनों को क्या हैंगे सब्सक्राइब के लिए है लेकिन वह क्वेश्चन वैसे वैसे बनता है समझ मैं अभी रिविजन चल रहा है ना तो में एक्दम भारी वाले क्वेश्चन में आप नहीं दिखा रहो ठीक है अगले साल अगले साल भी एविजन करेंगे ने दिवीजन तो जो जो जही एडवांस के लिए होंगे न उनके लिए तो बहुत ही अलग अलग टैक के क्वेश्चन दिखाऊंगा थिक है तो यहां पर देखो समझ में आ चुक है अपको अब हम लोग लगाएंगे पैरल एक्सिस थेहरम विच इस आय अबाउट सेंटर ओफ मास प्लस एन इंटू डी स्वेर यह ता मेरा पैरल एक्सिस थेहरम यह कहीं पर भी चलता है को सब्सक्राइब दोनों थीरम अपने हो चुके है अब मैंने इसका इंग्जांपल वन दिया मैंने इसके उपर दिया देखो यहां पर दिया अब यहां पर रिंग रिंग है अब रिंग में मुझे सब्सक्राइब यह पर पंडिकुलर लगाने के बाद यह वाला निकालेंगे जो मैंने अभी आपको डाइरेक्व्य अब बता दिया I about this center of mass निकालेंगे which is again in the plan उसको इसक्षिस this axis is is what में निया पर लिखता हो इस एक्सिस इन दे प्लें इन दे प्लें दे प्लें यह प्लेंड के अंदर ही है तो अब मुझे एक बात बता हो यहां पर I about किए इस डिमाफ में रखना है आपको इसका मास M है यह बार अबाउट सेंटर ओफ मास निकालने के लिए अपने कशल लगाया था लगाएंगे उससे मेरा आंसर क्या था यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर स्क्वेर का स्क्वेर करेंगे अब तुम्हारा हो गया यह कुछ क्या हो गया यहां पर यहां निकालने के लिए यह निकालने के लिए मैंने परफेंडिकुलर एक्सिस ठिरम लगाया and then मैंने ये यूज किया समझ मैं आ रहा है गाइज तो इसको इस एक्जामबल को भी फटा फट लिख दो ठीक है तो देखा जाए तो अपना ये खतम होए में सिर्फ दो और चीज़ आपको बताना चाहता हूँ दो और चीज़ आपको बताना चाहता हूँ वो भी इंपोड़न्ट है और फिर बैच वन एन टू का जो मोमेंट आफ इनश है उसको भी आप लेक्चर को न एकदम फास फर और वे में देख लो ठीक है यहाँ पर देखो यहाँ पर उसके बाद में ब्रेक दूंगा मैं गई पास मिनिट में ब्रेक दूंगा मैं आपको ब्रेक के पहले यहाँ पर सुनो सिव आप लोग सुनो आगे बढ़ू आगे बढ़ू दस सेकंड में आगे बढ़ रहा हूं मैं ठीक है चलो आगे बढ़ता है और इसके बाद जो टॉपिक में लेने वालो एंगुलर वेलॉसिटी ब्रेक के बाद जो होगा वह बहुत ही इंपॉर्टेंट है कल्टी से भी मिस मत करना कुछ लोग सब्सक्राइब करना कोई आप किदर से भी हो मतलब जैइक वाले हो में वाले हो वह नीट वाले हो जो एक अब मैंने अपको यहां पर बताया कि कैसे परपेंड्र पैरल दोनों यूज किया जाता है अब यहां पर कुछ फॉर्मुले होते जो कि उतने ही इंपोर्टन होते हैं एक होता है बही होता है उसको मुरूण छोते हैं और यह भी हुआ तो अभी सेक्टेंगूलर स्लैप में यह सेंटर ओफ मास यहां से एक्सिस घुम रही है तो यह तो परफेंडिकुलर है ना तो आय अब आउट जेड़ एक्सिस क्या हो गया पता है आपको आपको एक फॉमूला होता है एंटु क्या एच्वेर प्लस बी स्क् लिए मैं आपको वापस हिंदेता हुं यह यहां पर मुझे आ यहां पर क्या आया ऑओट एक्सिस क्या होगा तो आयक्सिस अबाउट एक्सिस होगा एम बी स्क्वेर बाइट वेल क्यों कि फिर आइबाउट मुझे बताओ फिर आइबाउट जेड क्या हो गया आइबाउट एक्स प्लस आइबाउट वाई तो दोनों को अपन एड करेंगे तो पनसा फॉर्मूला बनेगा आइबाउट बताओ मुझे एम इंटु क्या एस्क्वेर प्लस भी स्क्वेर बाइट वेल यही बना गाई समझ में आ रहा है तुमको तो यह तो देखो न मतलब पर्पेंडिकुलर एक्सिस्टियरम वैलीड तो होता है प्लेंड बॉडिस के लिए मतलब क्या नॉमल ऐसे प्लेंड देखो करें पर दोन यह तो मुझे मता है यह तो मुझे बता है मोमेंट अ क्यों सोचना है थोड़ा सा दिमाक लगा और वहालो नहीं है न रिक्टैंगुलर जब फोला है इस विद्ध्यर स्लैब थिस फ्टैंगुलर स्लैब ऋमोज में ईयरा हैं किया और इवन होलो भी चलता थी के नहीं नहीं यह इसा मत सोचो भाई दिमाग लगा के सोचना इसको तो यह एक फॉर्मूला आपको दिमाग में रखना है जो काम में आएगा तो अब इसका मुझे बताओ यह क्या बनेगा क्यूबाइड बनेगा ना इसी मिंपर नंबर वन में है और एक मिन आपको एक सिंपल और चीज़ जी थी कॉनते वाली जी थी बताओ मुझे और एक चीज मेंने दी थी आपको याद होगा अपन जो रॉड घुमाते थे वो रॉड कैसे घुमाते थे बताओ मुझे यह होता था अपना रॉड मास MN लेंस L वाला और एक्दम पर्पेंडिकुलर मदब ए अबाउट स्कोसा इपन बाउटने और स्वह को छोड़ासा एंगल में घुमाँ है ठीक है सुड़ासा एंगल में घुमाँ ऐसे यहाद एक प्रॉमुला बनाया सानल सिटा है और ऐसे घुमाऊंगा में मास M and L ko तो यहाँ पर I about this center of mass होता था क्या होता था? M L square by 12 sin square theta जिसमें मुझे पता यहाँ पर theta की value 90 है तो theta की value 90 होगी तो sin 91 हो जाएगा तो यहाँ पर I about center of mass क्या बन जाएगा? M L square by क्या बन जाएगा 12 और इसका में आपको पूरूफ भी बता है सापको याद होगा उस लेक्टर में पूरूफ भी है रही है कि नहीं यह पूरूफ यह पूरूफ है ठीक है तो वह भी आपको यह दो फॉर्मिले जो ना काम के होते हैं उसके फिर मैंने लेक्टर नंबर 1 & 2 में बहुत सारे समझ दिए तीन चार या पार्च अब कर लोगे वीडियो कर लिया एक्जांपल करना जो होता है अभी बैसिक रिविजन हो गया ना तो चो एक्जांपल मैंने बैच वरेंड तुकि जो लेक्टर में किये थे वह एक्जांपल को वापस आपको वापस सौल करना अपने खुच से ठीक है यह सर और इधर अपन 이젠 भ्रेक ले लेंगे कितना टाइम हुए अभी only वढ़नि तो फोर फॉर्टी हुआ है और फोर्टी टू मत करो फोर फोर्टी हुआ है तो फोरफोटी से अपना बेक को सैरिसके स्कीरिय में तिखांगों है बारा बेक्टरी तक है फटा फट आ जाउँ चलो बाइ गई तब तक के लिए झाल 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 लेक्चर को और चाहर क्योंकि फायल जो है हो रही है तो हम लोग क्यामेरा नहीं कर पारे फाइल रेंडर हो रही है तो तब तक तींचर मिनेट और आप लोग कुछ कॉफी चाई पी लो जड़ा मुझ भी दोलो ठीक है यह सर्फ कि अब ही कर अब हो जाओ है तो लोग है यह उस्ट को सब्सक्राइब करेंदा है करें विए यह तो यह ज़्यूद्ट विश्यूद्ट कर दोलोग है यह तो भी जो गए रिंडर हो चुक है हाँ गाइज चालो रेकॉर्डिंग देले के दिखेड़ेगा एक में पाने वेडियों देखेड़ेगा ठीक है गई अब यहापे देखो है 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 लाइट की लाइट की लाइट स्क्रीन वर देखेड़ेगा इधर लाइट दिखरा न आपको स्क्रीन पर आ रहा है ना जैस सर्ट लोगा यह थाक होला करने मांगे तो अभी हम लोग स्टार्ट करते वाप अपन ने अभी हम लोगने अभी क्या पढ़ लिया जैसे मैं आपको बोला था जैसे को टीकवल तो आयलपा इसमें वाटन इस मोमेंट ऑफ इनर्शिया एज हो टू कैल्जूएट मोमेंट ऑफ इनर्शिय अन्हाँ इंड डिपेंड्स अपन वाट लेक्टर में तो यह एक्पेशन देखेंगे टॉर्क के से करते हैं अलफा क्या होता है यह सब कुछ देखेंगे और वह सब कुछ देखेंगे और वह आपने देखा हुआ है लेकिन आज का जो टॉपीक है अभी जो हम लोग पढ़ाने वाले वह एंगूलर वेलासिटी तो यह हो गया मेरा एंगूलर वेलासिटी तो यहां पर एंगूलर वेलासिटी जो होता है वह क्या होता है और यह एक वेक्टर ही होता है ठीक है अब में तो पता होगा कि कोई भी पॉइंट में मतलब यह सब्सक्राइब है कोई भी चीज ऐसे सर्क्यूलर मोशन करती है मतलब एपॉइंट से बी पॉइंट पर यह एक गारी है से ट्रैवल करें जा रही है सरक्यूलर मोशन में घूमे जा रही है तो यह एंगल रोटेट करता है ठीक है अब आपको पताए इस एंगल को हम लोग क्या बोलते हैं ब यह आपन क्या करते है राइट हैं थम रूल ऐसा जिस जारी समय से एंटी क्लोक वाई जो एंटी क्लोक में फिंगर में घुमा आओ तो इसके समय आगुलर डिस्प्रेश्मेंट होती है इस आउट अफ दॉट प्ले सिंबल में इसको यूज करूंगा आपको बता है कि अब तुमको एक सिंबल की बात मुछे बता हो कि वेरी स्मॉल एंगल अप इस एंगल को में वेक्टर लेता हूँ एंड एंगल डवेक्टर इस परेंडिक्र डू प्लेन आफ रोटेशन जैसे यहां पे रोटेट ऐसा कर रह है थम कहा प्यार आउट आप देगा मुझे अगलर डिरेक्शन विशिज आउट आप देच आउट अप जब यहां पर रहा तो यह घुट अव तो नहीं तो चुनो यह एक जो नोटेशन से चुन आज चैनल एड जनली मतलब कोई बी सपोज्ट आप एक पार्टिकल ऐसे घुम रहा होगा इसा लिखते है ओमेगा यह सेंस होता है इसका मतलब अंगुल वेलोसिटी ऐसा कुछ एसा अंगुल वेलोसिटी के डाइलेक्शन ऐसा नहीं है अंगुल वेलोसिटी करो इस आउट अफ देच्ट जब मैं ऐसा लिखता हूँ तो मुझे आपको तो पता ही है एंगुल एक्सलिशन क्या होता है वापस दो टम्स होंगे अंगुल एक्सलिशन क्या होता है एवरेज डेल्टा ओमेगा ऱगर्णिशन अल्फा ओमेगा आख मेगाए वाइग को फिल्वह था एकर से अपन्स को स्कूंधा किए तो दो आख यू miećर अब मैंने में पली बढ़ने लगी बढ़ने लगी तो तो इंग्यल वेलासियी जीरो से कुछ हुई तो इंग्यल वेलासिरी बड़ रही है राइट बड़ रही है तो इसको हम लोग क्या बोलते रेट आव चेंज ऑफ विलोसिटी हो रही ना उसमें क्या गया अब एक बार वह उसकी सब्सक्राइब कर रहा है तो इसमें आपको यहां पर बताता हूं ठीक है यहां पर देखो जैसे मैंने आपको सब्सक्राइब को लिखा सब्सक्राइब को यहां पर वेलोसिटी के जगे वेलोसिटी के जगे यहां पर आएगा एंगुलर वेलोसिटी ठीक है अब बताया एंगुलर एक्सलेशन था डी ओमेगा बाई डी ती और फिर वी के जगे ओमेगा डी ओमेगा डी टीटा समझ में आ रहे के नहीं आ रहे है सेम यहीं थीन तूसीम मैंने बोला ता की सको रिप्लेस परो थीटा से डिसीटा से डिसीडिस्प्रेस्में अंगिलर दिसीजिद्ड वेलोसिटी वटीदी डिसीद गुलर्फिक डिसीजिव च्कुलर्फिक एसा करते रहना है तो आपको तीनो तीन इक्वेशन मिलेंगे फ एसे V is equal to U plus 80 S is equal to U T plus half 80 square and V square is equal to kya U square plus 2 AS समझ में आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं समझना क्या था है तो पता ही था तुम्कों सिमिलरली वेन angular acceleration is constant when alpha is equal to constant यहां पे भी तीन equation हैंगे कुन से final angular velocity is initial angular velocity plus alpha t angular displacement is initial angular velocity T plus alpha half alpha t square and omega final square is equal to omega initial square plus 2 alpha theta समझ में आ रहे हैं यह सब जगे पर क्या किया मैंने velocity displacement by theta velocity by omega and acceleration by alpha समझ में आ रहा है इतना चीज दिमाग में रखो इतना चीज दिमाग में रखो इसको फटा फट लिखो चलो इसको पहले इसको लिखो पंधरा सेकन इसको आगे के 20 सेकन उसको चलो अभी जग मैं angular velocity के ऊपर गया ही नहीं हूँ उसको मैं फिर angular velocity को अभी पढ़ाऊंगा और फिर अगले lecture में उसको continue करके आगे बढ़ूंगा कि यह तो सारा में जो लिखा वह पढ़ाया था वही चीज बताया में एक दो एक्जांपल बता दूं कहां बोलो तो मुझे एक डाउट था मतलब instantaneous angular velocity को ही वेक्टर क्यों लिया है और average angular velocity को क्यों नहीं हाँ यह डाउट जो है इसमें यह बैसिकली मैंने एक चीज तभी भी बोली तो अभी भी बोलता हूँ थोड़ा सा गूगल मार के आओ कि यह जो बीग एंगल होता है ना बीग एंगल इस स्केलर इस नोट वेक्टर small एंगल very small एंगल इस वेक्टर बीग एंगल इस स्केलर यह प्रूव करो तो प्रूव इदर उसे से पढ़के आओ प्रूव करके दिखाओ वेक्टोरिकली पढ़ने पढ़ते है उसको हूँ किसमा है कि अल्च है अगे इसको लिखो पढ़ा पर चलो है कि 20 सेकंद्स हुआ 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 है कि याद आ रहा होगा आपको सब्सक्राइब कर दो कर दो कर रहा हुआ हुआ पहले इन फॉर्मॉला के उपर आप सब्सक्राइब कर दो फीर में कुछ तुरा सा अलग देता हुआ है अगे अगे बड़े वन मिनिट्ट वन मिनिट्ट् है डान सर्थ कि इस अगे ऐख अगे बड़े अगे बड़े अब यहाप है को यहां पर देखको एक्जांपल बन अब इस एक्जांपल वन में एकदम सिंपल सा में आपके इसांपल जाता हूँ ठीक है तो कि यहां पर लिखा है कि फैन रोटेट्स वीद्ट कॉंस्टंट अंग्यूलर एक्सопर अयसे पहल सेक्ड स्क्वेर अपना इने होता है कि जहां पर सेक्ट अलफा क्या ओए रदे रीट पर सेक्ट स्कुरें ठीक है फैन इत पाइन इसलिक सब्सक्राइब स्विट जिरो अंगफिल अंगुलर वेलोसिटी इस तार्ट सुटी ओमेगा इकोल तो जिरो ओमेगा इनिशल जिरो है ठीक है find final angular velocity ठीक है and number of revolution ठीक है ये दोनों चीज निकालना है after t is equal to 4 seconds 4 seconds के बाद number of revolutions कितने होंगे ठीक है और final angular velocity कितनी होंगी ये दोनों चीज़े पुछी या फिर एंगल रोटेट number of revolution मतलब पहले एंगल रोटेट निकालना पड़ेगा आपको ठीक है सुनों यापर कैसे करूँगा इस क्वेशन को गाज मुझे बताओ कैसे कर गए alpha constant alpha constant है alpha constant मतलब क्या अपन कौनसा formula यूज कर सकते है ओमेगा फाइनल के लिए को साब ओमेगा इसकरेंगे ओमेगा इनिशियल प्लस अलफा इंटुटी एट तो फाइनल एंगुलर वेलोसिटी आई एट रेडियन पर सेकंड गाइस एट रेडियन पर सेकंड आई फाइनल एंगुलर वेलोसिटी किसी ने बोला कि यह एंगल ठीटा निकालना है ठीटा की वैल्यू आई ओमेगा इनिशियल टी प्लस हाफ अलफा इंटुटी स्क्वेर तो अमेगा इनिशियल टी कितना है यह ज़िए जितना एक टी-स्क्वर की वल्व कितनी है एक कीटर ना है 16 डिश्य कोई दिक्कत एас क्या क्या तो तो टोटल एंगल रोटेट कितना हो थो मुझे पताओ एक rotation में मतलब एक revolution में one revolution में कितने एंगल होता है तो पाइड तो मुझे तो 16 रेडियन कितने rotation में होगा समझ में आ रहे कि नहीं है तुपाइट पाइट पाइड आपको नहीं समझ नहीं है टोटल एंगल लोटेटेड मतलब ऐसा बोल सकते हैं अंगल डिवाइड बाइड लोटेड इन वन रिवोडूशन तो बोल दटना हुआ 16 दिवाइड बाइड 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 पाइड वाई रिवोडूशन होंगे तो धार में रखना नमबर आफ यूवलोशन कितने होंगे एट बाइपाई और ओमेगा फाइनल होगा एट रेडियन पर समझ में आ रहे हैं मैं यह मेरे दोनों के दोनों ब्रॉक्स में जो लिख रहा हुए दोनों के दोनों आंसर कि एक प्रश्चन था इसमें बहुत अलग सकते जो भी काइनमेंटि के मतलब मैंने बुदा है इनीशल वेलौसियों देंन नौट जीरो इनिचल वेलोश्यश्टी टूरीटीजों पर सेकंट तो यहां पे टूरे ज़ेंगे डालेंगे जिनो के जगे पॉम्ट तो यही लगाइंगे फॉम्टा तो से बढ़ती है तो सब्सक्राइब है तो सब्सक्राइब होता है कि इस ट्रेप्टी कुश्चन तो बहुत सारे आएंगे और वह मैं आपको आगे बढ़ते हैं आपको सब्सक्राइब हो अगर हमने यह नंबर अफ रेवल्यूशन थू ओमेगा से चैल्कुलेट किया तो एट बाइ फोर आता एट बाइ पाय आता है तो ऐसा डिफरेंस की हुआ है कहां से तुन्हें कैल्कुलेट किया तो गलत किया होगा तुन्हें कुछ छा मतलबं ओमेगा फाइभ और अगे बड़े अगे बड़े अब एकसांपल तू एकसांपल तूदेखेय LOOKbu एगशांपल तूद देखो technical गईnग Im पर फैन है अब uger सब्सक्राइब दिया पर तू प्लस फोर्टी स्कवर लस् 2-1 लॉकी अचिक कर रहा है टाइम के साथ साथ तो बोला है find angular velocity omega and find alpha at time t is equal to two seconds तो मुझे होता है ऐसे question में क्या करना पड़ेगा मुझे होता है कोई formula लगाना है कि इस question में ऐसे question में है नहीं लगाना है अपने differentiate करना है वस omega की value होगी d theta by dt भाई इसको derivative करो कितना होगा है इसको और एक बार differentiate करो alpha की value क्या होगी d omega by dt तो इसको एक बार derivative करो answer क्या है का 8 तो मुझे होता है यह तो आपको समझ में आ रहे हैं चीज मेंने क्या क्या है यह सब्सक्राइब को इसको लिखो इसको दस से कंद में लिखो इसको क्या है ठीक है गाईज अगे बड़े आगे बड़े अगे बड़ते हैं एक्जांपल थ्री एक्जांपल थ्री में अब अब एक्ट्राइव कर लेते हैं अब अ अ अ एक पाइन है वो रोटेट कर रहा है अ फैन इस रोटेटिंग विच्ट सम अंगुलर वेलोसिटी ओमेगा इस इकोल टू ऐसा लिखा है याज से यहाँ पैसा लिखा है लेज़िए असे कि ओमेगा लिखा है 3T स्क्राइव से लिख रहा है heb लका घूम रहें और our Seconds वेलोसिटी सिके में डूटान ती दीज्वलटोग्र को दीखे रहे होगा इनिशेन आगूलर वेलोसिटी सि wa and angle जो angular displacement हा वो भी 0 था initial angular displacement 0 था fine find find angular displacement at time for the curve and angular displacement angular displacement at time t is equal to less tips मुझे बता यार सेम चिज़ जो kin wilderness में करते सेनी इंटिग्रेशन डेरिवेटिव बच्चों अले शिजए ठीक है वही करो यहां पर ओमेगा इस इक्वल टू एठीटी स्क्वेशर होता है ओमेगा की वैल्ली यहां पर क्या लेंगे अपन इडिटी डिटी इस इक्वल टू क्या करेंगे ठीटी स्क्वेर तो अब मुझे यहा बस तो time t is equal to 0 पे angular displacement कितनी थी 0 तो time t is equal to 2 पे पूछा है तो चल्ला मैं काम करता हो time t is equal to t पे निकाल देता हूं मतलब एक equation ही बन जाएगा थीटा की वैल्यू कितने हो जाएगी 3 t cube by 3 3 3 cancer हो गया तो answer क्या एगा theta की वैल्यू क्या हो जाएगी अब समझ में आ रहे कि दुम को एचिस या सो या सो थीटा की वैल्यू कि टीटा की वैल्यू पिर ताम t is equal to 2 के लिए कितने हो जाएगी 2 q which is equal to kisna 8 कोई समझ में कुछ समझ में आ रहे है आइस समझ में आ रहे है या सर्ट्यू किजी एना या सर्ट्यू अब important part चल यह पार तो होग है इस प्रका तो अजसे बहुत सारी बहुत सारक यलगली डिरिवेटी इंडीरी experts करते जाओ किछी इत्ने वीधर को सकते सेम का स्फीर में होगा दरन में डिस्प्रेस्मेंट à थीटा वी बाई ओमेगा एबाई अलपा बाकी सब कुछ सेम बाकी सब सेम काइनमेटिक इवन पूरा ग्राफ का ग्राफ यहाँ पर आ सकता है ठीक है जो में पार्ट है ने अग्यूर वेलोसिटी का वो में अभी स्टार्ट करूंगा और थोड़ा सा बताऊंगा और फिर उसक करो गलती से भी कि तो दिखा रहे कि लेक्शर खतम हो गया है कि अच्छा काफी सा रखिया है ना बनने अच्छ यह सब चाहिए अच्छ थोड़ा सा समझ गया है ना तुम लोग को देखो क्या होते मैं आपको बतारा देखो अपनी सिफ रिवीजिन करते हैं अब मुझे बताओ जो पूरा का पूरा फिजिक्स आपने पढ़ा है वह एक्दम पहले से लास्टेक वापस पढ़ा हूं में और ऐसी स्पीड में तो लिखने लिखने का टाइम नहीं दूँगा मैं तो हरे की जो आपको तब समझी नहीं ह होगी वह समझने चालो होगी ऐसा होता है ऑगले साथ में भी बहुत सारे लोगी तरक्की हो जाएगी जिन्दगी में ठीक है लेकिन वो जुले के बाद हो इसका मतलब ऐसा नहीं कि आपको तो मेहनत तो करनी है कि अंदर कुछ बीची चुड़ने नहीं है छुढनने करें के मन्द किया तो भाई कॉल कर लो तो अब यहां पे सब लोग ख़ो गाइजղ हम लोग अब क्या करेंगए देखो अब तो अपना चीज हो गया अपना तो अब इहां पर फड़ा सा अपन एंगूलर वेलिटी सिंटे बारे में भात करें थोड़ा सा detail में बात करते नवाटテि एंगि़ेस एंगुळर वेलोगती डिपेंड suppression लगवर की सब color के उपर दिपेंड करता है न कर डिढ़ के बताओ अपने वो सब वो भी किया तो इतना चोटा सा अपने चीज कुछ तो किया था ठीक है अपने इसको डिसक्स करेंगे लेकिन अभी नहीं अभी पहले यहां पर देखो सब मतलब किया से मैंने एक सिंपल सी बात बता है कि एक मास M है जो वेलॉसिटी वी से मू कर रहा है और स्टैट लाइन में कर रहा है तो कोई बोलेगा कि इसके सब्सक्राइन हीज नहीं होती ऊप्जर्वर कोई बाता होगा यह observer में लिखता हूँ O-1 observer, कोई observer यहाँ पे बेटा होगा O-2 observer, ठीक है, कोई observer यहाँ पे बेटा होगा O-3 observer, उसको बेटके देख रहा है, अब पताव को जो O-2 observer देखा है अब यहां पर देखो अब यहां पर यह जो अब जर्वर बेठा है अब को पता है यह उसकी इसाफ से पहले पार्टिकल यहां पर था जो गुम के यहां पर आया बी पर आया तो इसने कुछ न कुछ इस अब्सक्वर के इसाफ से कुछ न कुछ क्या किया एंगल रोटेट किया है तो बहुत है एंगलर विलोशिटी विच रिस्पेक्ट तुडिस ऑब्सरवर इस इक्वल टू क्या होगी इस एंगल डिवाइड बाए टाइम समझ में आ रह ठीटाव लिखते हैं और डेल्टाटी हो गया है जो यह उपर वन अपना उसकी इसाफ से एंगलर वेलोसिटी क्या होगी डेल्टा ठीटा हूँ इहां पर डेल्टाथीता थीटाटू होगा तो यहां पर मिलिख दूंगा इसको एंग्विलोशिटी सब्सक्राइड ऑप्ज टू डिवाइड बैटाइम हाँ अब मुझे रहेगा ओवन कोई एंगल कर रहे हैं कि यहां पर दिया था कि एक पार्टिकल सरकल में घुम रहा है दो टैपको बेठे है एक अब्जर्वर बेठा है लेट से ओवन जो की सेंटर पें बेठा है एक उब्जर्वर बेठा उसके सरकमफरंस पे किसको देख रहा है एक पार्सिकल जो मुझ कर रहे है एक बीपे शरक्यूलर में घुम रहे हैं कोया पर मस्त अपना अरे यार कभी कभी नहीं है अब यहां पर जखो क्या है एक अपना मस्त पर बेठा हुआ है ठीक है तो और यह एक जो है वह सरकमफरंस पर बेठा है और एक सेंटर पर बेठा है वह 2 है और एक सेंट रहे हैं दोनों देखर है कि एक पार्टिकल यहाँ से यहाँ पर ऑसे ट्रावल कर ला है तो कोई बोल सकता है कि कि इसके में कितने एंगल कवर करेगा मैंने बोला भी था आपको कितना है एक प्रॉपर्टी होती जो बच्पन में पढ़ते थे हम लोग तो एंगुलर वेलोसिटी विथ रिस्पेक्ट टू ओवन इस इक्वल टू होगा ठीटा अपॉन टी अंगुलर वेलोसिटी विथ आपको जबागा कि एंगुलर वेलोसिटी ओवन की एंगुलर वेलोसिटी विस्पेक्ट टू की नहीं है और इन दोनों में जो रेशियो है वह है वन बाइटू का तो यह तो अंगुलर वेलोसिटी में यहां पे सबसे इंपॉर्टन स्टेट्मेंट लिख के रखता हूँ एंगुलर वेलोसिटी डिपेंड अपॉन डिपेंड ओन क्या ऑब्जरवर कहां पे बैठा है कहां पे बैठके देख रहा है डिपेंड अपॉन ऑब्जरवर ठीक है इसी को ही थोड़ा साम लोग आगे स्ट्रेच करते हैं ठीक है और फिर दोनों चीजी एक साथ लिगा आप यह इस तो एक सब्सक्राइब अब्जरवर अब आप अच्छा हो गया है ना मेरा मैं तुर्णा था वीक हो रहा है अब समझ रहों मेरों को भी लेक्ट्रेश रहें करने बढ़ेंगे बढ़ा है थोड़ा थोड़ा कभी-कभी होता है समझ रहो ना आप आप अपर जब पढ़ाते तो कभी-कभी समझ में आता है यह तरका उदर हो जाता है सब्सक्राइब आगे बढ़ते आगे बढ़ते एंगिलर वेलोसिटी डिपेंड सपान अब जरवर अब आगे इसका स्किंशॉड अपने ले लिया होगा तो आगे बढ़ते हां बोलो भाई सर मतलब हम जितना क्लोज जाके देखेंगे हमको उस अब्जेक्ट की अंगिलर वेलोसिटी उतनी ज्यादी दिखेगी न बिल्कुल बोल सकते हैं ठीक है तो अभी यहाँ पर देखो अभी यहाँ पर देखो अब मैं एक सिंपल सा चीज बढ़ता हूँ ठीक है फिर उसको अग एक सिंपल सा चीज बढ़ता हूँ और उसको फिर में बाद में कंटिन्यू करूंगा हूँ टुपाइंड एंग्यूलर वेलोसिटी हूँ टुपाइंड ओमेगा ऑफ एनी बॉड़ी तो ऐसा पकेट लेते कोई बॉड़ी गाइस यहाँ पर सब लोग जहाएं से देखो यह इस बॉड़ी है इस बॉड़ी में अब इस बउड़ी को ना मतलब कोई एक ऐसा पाथ spar हो यह बहुत गूम जा रहा है फिर फो मिलोग बोलते लोटेशंग पाइस की ऑना नगोट प्त्थर जारा हूं जाय एक तो होता था था आ किसी ने बोला एसे डिए बॉलोडी उख करना यह तो पहले क्या पते हैं कोई भी दोपइंट लोग तेक एनी टूपंट्स औल ओन बडॉडी तीड़ है अब यह पौ Physics यह पॉइंट ला मेने बी पॉइंट ए इन दो पॉइंट का क्या करने का Actual वेलॉसेश्य यह एक्शेट व ह대ग्ड डिग्ड pesos को सब्सक्रों लिखनेंगा गाद एक्स्टल वेलोसिटी होगा दीवन और बी पाइंट के एक्शन वेलोसिटी वह वेलोसिटी अवंगा वीटू सबसा खित अब गरने का दिखो कैंब करने का जोईने का घर मैंसर बता रहूंए एंब को जॉइन किया ठीड और विञें करने का जिए फिर कीज़ने का अब यहां पर यहां पर यहां पर से इसका एंगल थीटा वन है इसका एंगल थीटा टू है तो क्या करने का बता है इस वेलोसितिकंगे दो सबस्क्राइब को में यहां पर यहां पर यहां पर तो साहीं थिता वन होगा और यहां पर वीटु का क्या हो जाएगा वीटुक्त अब धायन में इसको में पर्पेंडिकुलर कम्पनेट अपको पता इस बोडी इस रीजिद बोडी now if this is rigid body if this is rigid body तो मुझे बाता rigid body कभी अचा कर सकते हैं inextensible होती है न वो so if the body is rigid body क्योंकि देखो न मैंने या पर लिखा है it is rigid body तो v1 parallel should be equal to kya v2 parallel इससे जो बना ये क्यों because the body is body is what rigid so it is not in it is not extensible ठीक है तो अपन यहां पर equation लिखेंगे v1 cos theta 1 should be equal to v2 cos theta 2 मेरा आगे equation number 1 अब अब मैंना तो question कहता how to find angular velocity guys angular velocity क्या होगी so angular velocity को तो मैं definition यहां पर लिखता how to find angular velocity which is a बहुत इंबान definition है it is velocity of a with respect to be magnitude divided by length यह actual angular velocity का actually कोई भी दो पॉइंट लेने का एक पॉइंट का दूसरे पॉइंट के with respect to velocity लिखने की divided by the separation between them length this is the actual definition of angular velocity इंब बहुत है तो यहां पर क्या बचेगा बता है वीवन पर्पेंडिकुलर वेक्टोर वेक्टर है वेक्टर ही करना है न माइनस वीटू पर्पेंडिकुलर वेक्टर आपको वेक्टर लिखना पड़ेगा अपने को लेकिन उसका मेंगिडूट लिखना एक डिवाइड बाइद लेंग है अब नाव फिवन पर्पेंडिकुलर वेक्टर ने दोनों सेम डिरेक्शन में तो आपन यहां पर क्या लिख सकते है इस पर्टिकलर के इसमें एंग्डिक्ट तो थीक ऐसी रखो कभी बढ़ा होगा तो क्या हो जाएगा उल्टा लिखने को समझ में आ रहा है अब आपको काम करना है जो लोग बैच 3 वाले है यह फ्राइट वालो को भी देखना है इसको मैं आगे लेखके जाओंगा तो अपना अगे रोटेशन का तो अगला अगला मतलब यह वाला फ्राइड और नेक्स वाला विक उसमें अपने रोटेशन मोशन मोश्टी खतम कर देंगे मतलब कुंसा वालोटेशन मोशन जही में लेवल तक जहीं एडवांस के लिए और दो लेक्स लगेंगे वह में देख रहा हो कि कैसे लूम है मतलब लेकिन वो टाइम स्लोट मतलब कैसे कर सकते हैं फिर मैं सिंपल हमोरी मोशन स्टार्ट कर लोगा ठीक है गाई तो मिलते है स्कृक॥ बड़ेकिन जोट लो उसका इसका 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 इटतरो पहिला हाँ बोलो ट्यांग्स फिर्वांस टीद रिनोर खरता है ना बरावर सिर वो बौटल की जाब बॉपन करते लिगवा थो सर उस में कैसल है लोगा खालो करी लागत करें ओ डPad व्यक्व तो अग्यवर्टिकल दिश्मेंट क्यों ले ये वर्टिकल दिश्मेंट वो तो चीज अलग ये वसको बात में वेचे पने नाम देंगे PITCH PITCN इक है सर्थ चलो गाइज फिर मिलते हैं थेंकि श्र्र यांग थेंकिश्वर गाइज जिल्टेंगे प्रोब्लम है क्या ब्राइटनेस है क्या एडिटिन करनी पड़ेगी समझ मैं यह तो यह सब एक्सप्रिमेंट में जाने वाले लाइट के एक्सप्रिमेंट इसके एक्सप्रिमेंट फिर मुझे लगता है कि जाएगा और वह उसमें में अच्छा दिखाने वाला हूँ थिक है एक दो करें गया के दूसों थैंकियू सब्सक्राइब